आज मैं बात करने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने android notification को वापस ला सकते हो how to get back your android notification apps updates are ready तो यह अगर notification आपको वापस लाना है जैसे आपने गलती की है कि कि किसी यूट्यूबर्स जैसे उन लोगों का यूट्यूबर वीडियो देखा है कि फोर स्टॉप कर दो डिजैबल कर दो और गलती से आपका खट गया है तो क्या करना है आप सेटिंग में आईए अपने फोन के और सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले तो आप एपस में चलिए आपको एपस में चलना है और एपस में आने के बाद आपको android setup करके आपको देखना है एपको इसके लिए आपको system app enable करना होगा उपर से three dot button जो दिया हुआ है आप यहां पर आपको enable करना होगा और यहां पर देख सकते हो नीचे में android setup notification मैं दिखाता हूँ यहां पर तो इसको खोलने के बाद यहां आने के बाद देख सकते हो अगर disable होगा तो अगर अब हैं इस तरह से disable जो भी रहेगा इस तरह से अब देख सकते हो इसको भी आप enable कर लेना और enable करने के बाद जो सारा चीज हो जाएगा अप यहां allow notification देख सकते हो setup जो है उसको भी enable रखना है और यह होने के बाद वापस बैक आईएगा अब आपका नोटिफिकेशन अभी की तरह से खतं करता यह सब तो खतंम करने का तो हो गया तो आपको चलिए और इसको सारा आप जो है अभी लोडिंग लेगा तो ओके कर दिया हमें ने तो यह लोड ले चुका है वापस से और यहाँ पर आपको क्या करना है Android सेटप जो है आप उसको आप देख सकते हो वहाँ पर है उसको प्लिक कीजिए और इस तरह से आपका shortcuts दिया हुए तो चार shortcuts मुझे लेख रहे हैं आपके मोबाइल में उपर नीचे कोई भी ऑडर में वह shortcuts होगा इस तरह से app updates are ready का notification उपर भी आ गया है आपको मैं दिखा देता हूँ वो चीज और अगर ये चीज हो गया है तो अगर इसको fix करना है मतलब totally हटाना है तो मेरा वीडियो देखिए वहाँ पर जाके आप totally इसको fix कर सकते हो वह समनों टंकी नहीं कि हाँ enable करना disable करना fix कर सकते देखिए इस तरह से आपको notification में यह आप चुका है झाल